दोस्तों पोको लॉन्च करने वाला है अपने POCO M4 5G smartphone को INDIA में। पोको ने इस स्मार्टफोन की लॉन्च डेट को ऑफिशियली कंफर्म कर दिया। इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस को, प्राइस को लीक भी करते जा चुका है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस स्मार्टफोन के leak price, specifications and Indian launch date के बारे में। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो में बने रहेगा एंड तक। चलिए शुरू करते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन के डिज़ाइन की, तो दोस्तों कुछ ऐसा दिखने वाला है POCO M4 5G smartphone. यहाँ पे आपको बैक साइड में टॉप में काफ़ी बड़ा सा कैमरा मॉड्यूल देखने को मिलेगा, जिसमें कि आपको दो कैमरा की हाउसिंग देखने को मिलेगी, एलईडी फ्लैश देखने को मिलेगी, पोको की ब्रांडिंग यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी एंड नीचे की साइड में यहाँ पे आपको 5G की ब्रांडिंग भी देखने को मिलेगी। तो डिजाइन वाइज बात करें तो काफी अच्छा डिजाइन होने वाला है। मेरे को डिजाइन पसंद आया है, आप लोगों को डिजाइन कैसा लगा आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी की, तो दोस्तों काफी चीप स्मार्टफोन होने वाला है स्मार्टफोन। तो प्लास्टिक बिल्ड यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, प्लास्टिक की बैक होगी एंड प्लास्टिक का फ्रेम यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे आपको डिसेंट मिलने वाली है। बात करें इस स्मार्टफोन की DISPLAY की, तो यहाँ पे आपको 6.58 इंचेस का फुल एच डी प्लस वाला I P S L C D display देखने को मिलेगा। 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होगा, 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, 401 पीपीआई की पिक्सल डेंसिटी होगी एंड 20:9 का एस्पेक्ट रेशियो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो DISPLAY भी काफी डिसेंट होने वाला है, एक बजट स्मार्टफोन होने वाला, तो उसी हिसाब से यहाँ पर आपको DISPLAY भी देखने को मिलेगा। DISPLAY के मामले में भी आपको इस स्मार्टफोन में दिक्कत नहीं आएगी। बात करें कैमरास की, तो यहाँ पे आपको डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसमें कि 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा होगा एंड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस दिया होता तो काफी अच्छी बात होती, लेकिन यहाँ आपको अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस देखने को नहीं मिलेगा। बात करें सेल्फीज की, तो यहाँ पर आपको 5 मेगापिक्सल का वाटर ड्रॉप नॉच के साथ में सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा एंड सेल्फी कैमरा भी काफी डिसेंट है। तो ओवरऑल यहाँ पर आपको डिसेंट कैमरास इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेंगे। बात करें परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 700 प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि एक 5G chipset है, 7 एन एम आर्किटेक्चर पर बना हुआ है। यहाँ पर आपको जीपीयू भी काफी अच्छा देखने को मिलता है, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाएगी, गेमिंग आप थोड़ी सी कर पाएंगे and day to day use में भी यहाँ पर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो परफॉर्मेंस यहाँ पर आपको डिसेंट मिलने वाली है। Four G B slash six G B L P D D R four X RAM यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी and sixty four G B slash one twenty eight G B U F S two point two storage यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो रैम एंड स्टोरेज के मामले में भी आपको इस स्मार्टफोन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। बात करें बैटरी की, तो यहाँ पे आपको पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी एंड 18 what की चार्जिंग यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। तो बैटरी एंड चार्जिंग के मामले में भी यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो यहाँ पे आपको MIUI 13 out of the box देखने को मिलेगा, जो कि एंड्रॉइड 11 पर बेस्ड होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको एंड्रॉइड 12 देखने को नहीं मिलेगा यहाँ पे। बात करें कनेक्टिविटी की, तो यहाँ पे आपको 5G का सपोर्ट देखने को मिलेगा, डुअल फोर जी वोल्ट होगा, डुअल बैंड वाईफाई होगा, ब्लूटूथ 5.1 होगा, जीपीएस का सपोर्ट होगा एंड दोस्तों ये पोको का स्मार्टफोन है, तो यहाँ पे आपको आईआर ब्लास्टर भी इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल कनेक्टिविटी के मामले में यहाँ पे आपको सारे ऑप्शंस इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेंगे। बात करें सिक्योरिटी की, तो यहाँ पर आपको फेस अनलॉक के साथ में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलेगा। बात करें पोर्ट्स एंड बटन्स की, तो यहाँ पर आपको three point five M M headphone jack देखने को मिलेगा, यूएसबी टाइप से चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलेगा, पावर ऑन बटन होगा एंड दोस्तों वॉल्यूम रॉकर बटन भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। बात करें इस स्मार्टफोन के कलर वेरिएंट्स की तो दोस्तों ये स्मार्टफोन इंडिया में दो कलर वेरिएंट्स में लॉन्च होने वाला है, ब्लू एंड येलो कलर में। बात करें इस स्मार्टफोन के INDIAN PRICE की तो दोस्तों लीक्स की माने तो ये स्मार्टफोन इंडिया का चीपेस्ट 5G smartphone होने वाला है। तो ये स्मार्टफोन काफ़ी कम प्राइस में इंडिया में लॉन्च होगा। ये स्मार्टफोन आपको अंडर 15 के यानी कि पंद्रह हज़ार रुपये से कम के प्राइस में इंडिया में देखने के लिए मिलेगा। कहा जा रहा है कि इस स्मार्टफोन का जो बेस वेरिएंट होगा इंडिया में थर्टीन ट्रिपल नाइन यानी कि तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में लॉन्च होगा। एंड दोस्तों इंडिया का चीपेस्ट 5G smartphone होने वाला है। स्पेसिफिकेशन भी आपको डिसेंट देखने के लिए मिल जाते हैं। एंड अगर दोस्तों ये स्मार्टफोन इस प्राइस पॉइंट पर इंडिया में लॉन्च होता है तो क्या आप इस स्मार्टफोन को बाय करना चाहेंगे या फिर नहीं करना चाहेंगे, आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन की INDIAN LAUNCH DATE की तो दोस्तों पोको ने ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है कि स्मार्टफोन ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल को इंडिया में लॉन्च होगा। जी हाँ दोस्तों, यही थी कुछ बातें जो मैं आपको POCO M4 5G smartphone के बारे में बताना चाहता था। आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।